Welcome all, this is Prachi Singh from Delhi and I'm here to tell you that this channel is helping many students to clear their concepts and be successful in their life. So please subscribe the channel Friendly Tutor and don't forget to press the bell icon to get the notifications. Now enjoy the video.
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारा आज का topic Raoult's law. Raoult's law देखने से पहले हमको उसके कुछ बेसिक कंसेप्ट रिवाइज करना पड़ेगा, जैसे कि vapour pressure. अब vapour pressure हम किसको कहेंगे? The pressure exerted by vapours of liquid above liquid surface at a equilibrium and a certain temperature. यानी जो वेपर्स होते हैं इस liquid के, वो जो इस liquid के सरफेस के ऊपर pressure एग्जर्ट करते हैं उसे हम कहते हैं vapour pressure. कब? जब वो इक्विलिब्रियम में हो एट अ सर्टन टेम्परेचर, तब हम उसको कहते हैं vapour pressure. अब vapour pressure जो है उसको लोअरिंग उसका कैसा होता है वो देखते हैं। लोअरिंग ऑफ vapour pressure, हमने एक volatile मिक्सचर ले लिया। volatile मिक्सचर लेने के वजह से इसमें vapour pressure क्रिएट हो गया, क्योंकि यहाँ की यहाँ के जो मॉलिक्यूल्स है वो एयर में जाके एक्सचेंज हो रहे हैं, इक्विलिब्रियम यहाँ पे क्रिएट हो रहा है, तो इस वजह से यहाँ पे vapour pressure क्रिएट हुआ है। अब अगर हमने उसके अंदर non volatile liquid डाल दिया, ठीक है, अब वो तो एक्सचेंज नहीं करेगा, वो तो vapour क्रिएट नहीं करेगा, करेगा भी तो बहुत उसका क्वांटिटी कम रहेगा। तो अब क्वांटिटी तो बढ़ गया, दोनों को मिक्स करने की वजह से क्वांटिटी बढ़ गया, बट उसकी जो वेपर्स है वो तो कम है, vapour फेज में जो मॉलिक्यूल्स है वो तो कम है, वो तो उतने के उतने ही हैं जितने के volatile फेज के थे। जब non volatile phase ऐड किया तो क्वांटिटी बढ़ गया, बट उसके जो वेपर्स है वो जैसे के वैसे रहे, इसीलिए उसमें क्या हो गया, लोअरिंग ऑफ vapour pressure हो गया। तो उसका equation कैसा बनता है, तो उसका equation को हम क्या बोलते हैं, relative lowering of vapour pressure. उसका equation बनता है P zero minus P divided by P zero, यानी पी जीरो हम किसको बोल रहे हैं, volatile जो है उसके vapour pressure को पी जीरो माइनस इसको ऐड कर दिया, तो इस वजह से इसको हम क्या कर रहे हैं, minus divided by P zero, total quantity जो है वो। तो यहाँ से इसको कितना माइनस किया, डिवाइडेड बाय उसकी टोटल क्वांटिटी, वो हो गया हमारा relative lowering of vapour pressure. उसके बाद और एक कंसेप्ट हमको पता होना चाहिए, वो है मोल फ्रैक्शन। मोल फ्रैक्शन हम किसको कहते हैं? सपोज अगर हमने दो सब्सटेंसेस ले लिए, सब्सटेंस ए सब्सटेंस बी, और उन दोनों में से सब्सटेंस ए की क्वांटिटी कितनी है ये हमको पता करना है, उसका फ्रैक्शन कितना है ये पता करना है। तो उसको हम कैसे करेंगे, A divided by A plus B, ठीक है। तो ए और बी की क्वांटिटी और उसके ऊपर क्या रहेगा हमारा ए की क्वांटिटी, वो हो गया हमारा ए का मोल फ्रैक्शन। वैसे ही हम यहाँ पे कर रहे हैं। सपोज हमने दो सॉल्यूशंस लिए, एन और capital N, small N capital N. अब एन क्या डिनोट करता है, number of moles of solute, और capital M number of moles of solvent. तो हमने सॉल्यूट लिया और एक सॉल्वेंट लिया। अब अगर हमको एक्स एन निकालना है यानी number of moles of solute का फ्रैक्शन निकालना है तो हम कैसे करेंगे, X N is equal to N divided by total number, small N plus capital N. वैसे अगर कैपिटल एन का निकालना है तो capital N divided by small N plus capital N, ठीक है। और एक चीज़ हमको ध्यान में रखना है कि X N plus X N यानी X small N X capital N, इनको अगर हम एडिशन करें तो उसका एडिशन हमेशा वन आएगा, ठीक है। ये हमको आगे काम में आने वाला है, इसलिए ये याद रखिए, ठीक है। आगे का देखते हैं अभी। अब हम देखने वाले हैं Raoult's law of lowering of vapour pressure. अब लोअरिंग ऑफ vapour pressure का हम Raoult's law देखने वाले हैं, तो उसके अंदर हमको एक चीज़ पता होना चाहिए कि इसमें लोअरिंग हो रहा है, इसका मतलब इसमें का एक जो सॉल्यूट है वो है volatile और उसमें का एक जो सॉल्वेंट है वो है non volatile, ठीक है। तो एक, एक volatile और एक non volatile ऐसे दो कंपोनेंट है, ठीक है। और अगर दोनों भी volatile रहे तो उसका अलग equation बनेगा Raoult's law से, ठीक है। तो पहले ये देख लेते हैं। हमने कल डाल्टन का एक, अ, प्रिंसिपल पढ़ा था, उसके ऊपर हमको बताया गया था कि P यानी कि pressure is directly proportional to the mole fraction, ये हम पढ़े थे, ठीक है। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो एक बार फिर से वो वीडियो देख लीजिए, अगर आपको याद नहीं आ रहा है तो एक बार आप उसको रिवाइज करें, ठीक है। तो P यानी कि pressure is directly proportional to N, N plus N, ये अभी हमने equation देखा, ठीक है, मोल फ्रैक्शन का X is equal to N upon N plus N. अब हम इसको अगर हमको ये प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाना है तो हमको एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लेना पड़ेगा। तो P is equal to K जो कि प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है और N divided by N plus N, ठीक है। यहाँ पे N is equal to zero है, क्यों? क्योंकि हमने जो सॉल्यूट ऐड किया था वो non volatile है, अब वो तो वेपर्स ज़्यादा क्रिएट नहीं करेंगे यानी निग्लिजिबल है, इसीलिए उसको हम पकड़ रहे हैं ज़ीरो। और यहाँ पे हमारा P is equal to क्या हो जाएगा, पी ज़ीरो, क्योंकि एक ही के ऊपर pressure डिपेंड हो गया है, ठीक है। तो अब देखते हैं n को हमने ज़ीरो कंसिडर किया तो यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा, P is equal to K N upon zero plus N, ठीक है, क्योंकि n की वैल्यू है ज़ीरो। अब इसको n n हो गया हमारा कट, ऊपर भी n है नीचे भी n है, कट हो गया, यानी हमारा equation क्या बन गया, P is equal to K, P zero is equal to K, क्योंकि P is equal to P zero, तो P zero is equal to K हमारा equation बन गया। अब इस equation को हम पुट करेंगे equation नंबर वन में, हमने इसको इसमें पुट कर दिया तो क्या बन गया, P is equal to K के जगह पे हमने पुट किया P zero, P zero और बाकी का जो equation था N divided by N plus N, जैसे का वैसे equation आ गया P, P zero N, N plus N.
अब ये जो पी ज़ीरो है इसको मैं नीचे ला सकता हूँ, बराबर है। तो P divided by P zero is equal to N divided by N plus N, ऐसा हमारा equation बन गया। अब दोनों को मैं वन से माइनस कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसको वन से मैंने क्या किया, माइनस कर दिया। माइनस करने के बाद क्या होगा, इसको हमको फ्रैक्शन करने आता है, तो इसको हम क्या करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे और माइनस पी करेंगे। तो हमने कर दिया पी ज़ीरो इंटू वन यानी कि P zero minus P divided by P zero. Same यहाँ पे किया। अब यहाँ पे करने के बाद हमको एक ध्यान में आ गया कि plus N minus N cancel हो सकता है, ये दोनों भी कैंसिल हो गया। P zero minus P divided by P zero is equal to N divided by small N plus N. तो हमारा equation ये बन गया Raoult's law का। ये हो गया हमारा mathematical, mathematical expression of Raoult's law. किसका, लोअरिंग ऑफ vapour pressure का, जिसमें एक हमारा जो कंपोनेंट है वो volatile है और दूसरा कंपोनेंट हमारा non volatile है। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, नहीं तो एग्जाम में आप उल्टा करके आते हो, तो ऐसा नहीं करना है। ये है जिसमें एक कंपोनेंट हमारा volatile है और एक कंपोनेंट हमारा non volatile है, ठीक है। अब दूसरा देखते हैं। अब ये जो law है, इस law में हमारे दोनों भी सॉलिड और सॉल्वेंट दोनों भी क्या है हमारे volatile है। Raoult's law for volatile solute and volatile solvent, दोनों भी जब हमारे volatile है तो क्या होगा उसका Raoult's law, उसका एक्सप्रेशन क्या बनेगा ये देखते हैं। एक एक्सप्रेशन हम देख चुके हैं, दूसरा वाला देखते हैं। हाँ, हमको डाल्टन ने कल बताया था, कल के वीडियो में हमने देखे थे कि अकॉर्डिंग टू डाल्टन क्या आता है, partial vapour pressure of component one अगर हम कंसिडर करते हैं, partial vapour pressure of component one, तो उसका mole fraction into vapour pressure of, uh, one in pure state, ये इसका equation हमको डाल्टन ने बताया था। उस हिसाब से अगर हम कंसिडर करते हैं तो P one is equal to X one. अब एक्स वन क्या है हमारा, mole fraction of one, X one into P one of pure state, P one of solute in pure state. और सेम एग्जाम्पल हमारा बनता है पी टू का, P two is equal to X two into P two zero. ये किसका बन गया, पी टू का, ये हो गया पी वन का, यानी एक हो गया सॉल्यूट का, एक हो गया सॉल्वेंट का। अब हमको अगर टोटल vapour pressure अगर solution का निकालना है तो हमको क्या करना पड़ेगा, दोनों का एडिशन करना पड़ेगा। तो हमने इन दोनों को क्या कर लिया, एडिशन कर लिया। तो उस हिसाब से हमारा क्या बन गया, total vapour pressure of solution क्या बन गया, जिसको मैं पीटी लिखता हूँ, इसको एक्चुअली पी ही लिखते हैं बट हम समझने के लिए पीटी लिख रहे हैं, is equal to P one plus P two, बराबर है। अब P T is equal to P one की वैल्यू हमको क्या है, mole fraction into vapour pressure of component one in pure state.
और P two is equal to X two यानी कि mole fraction of two into vapour pressure of two in pure state. ये हो गया हमारा second equation of Raoult's law for volatile solute and solvent. But इसके ऊपर से जब हम मैथमेटिकल, अम, equation सॉल्व करते हैं या हमको numerical सॉल्व करना होता है तो हमको और बहुत बहुत अलग-अलग टाइप्स के इक्वेशंस की ज़रूरत पड़ती है। तो और कौन सा equation हम इसके ऊपर से डिराइव कर सकते हैं, तो हमको एक पता था जो मैंने बोला था आपको याद रखो, X one plus X two is equal to one. हमने क्या लिखा था, X N plus X capital N is equal to one, ठीक है। तो X one plus X two is equal to one ही हमको पता है। हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, एक्स वन अगर पकड़ते हैं तो ये जो एक्स है एक्स टू है ये इधर चला जाएगा, तो X one is equal to one minus X two, ये तो आपको पता है, ठीक है। अब मैंने क्या किया, टोटल vapour pressure जो था हमारा वो लिख लिया और उसके जगह पे ये जो equation है तो यहाँ पे जो एक्स वन था इसके जगह पे मैंने ये वाली वैल्यू पुट कर दिया। तो देखिए P one zero in bracket one minus X two plus P two zero X two, ये हो गया हमारा equation. अब हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं, पी वन इंटू वन, तो क्या हो गया P one zero minus P one zero into X two, तो P one zero X two आ गया, प्लस ये equation जैसा था वैसे लिख लिया, ठीक है। अब हमने क्या किया, इसको अलग-अलग दिए और इसके वेरिएबल सेम होने की वजह से हमने इसको क्या कर दिया, अलग निकाल दिया, और ये दोनों है हमारे कांस्टेंट, तो इसको लिख लिया P two zero minus P one zero, ये हो गया हमारा equation. हम इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। तो ये हो गया हमारा और एक एक्सप्रेशन किसका, Raoult's law का, ठीक है। तो हमने अब तक Raoult's law के तीन एक्सप्रेशन देख चुके हैं, ठीक है। इसका ग्राफ है, ग्राफ भी देखेंगे, पर उसके पहले हमको देखना है ideal और nonideal solution किसको कहते हैं। तो चलिए देखते हैं। अब ideal solution किसको बोलेंगे, जो Raoult's law ओबे करेगा, बराबर है। जो Raoult's law ओबे करेगा उसको हम कहेंगे ideal solution, जो हर कॉन्सेंट्रेशन में Raoult's law ओबे करेगा वो हो गया हमारा ideal solution. दूसरा, जो कोई भी हीट इवॉल्व या एब्जॉर्ब नहीं करता है, नो हीट इवॉल्व और एब्जॉर्ब। जब भी रिएक्शंस करते हैं, जब भी मिक्सिंग करते हैं तो कोई भी हीट, जैसे हमने पिछले वाले वीडियो में देखा था एंडोथर्मिक एक्सोथर्मिक रिएक्शंस, वैसा यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। तो डेल्टा मिक्सिंग कितना होता है, डेल्टा एच मिक्सिंग वो होता है ज़ीरो, ठीक है। तीसरा क्या है, नो वॉल्यूम चेंज। इसमें अगर हम सॉल्यूट और सॉल्वेंट डालते हैं तो उसका जब Solution बनेगा तो चेंज नहीं होगा, यानी वन लीटर अगर हमने सॉल्यूट लिया और टू लीटर सॉल्वेंट लिया तो हमारा three litre, exactly three litre हमारा क्या बनेगा, Solution बनेगा, ठीक है। Vapour pressure of ideal solution lies between its component. Vapour pressure जो है Solution का वो उसके कंपोनेंट्स यानी कि सॉल्यूट और सॉल्वेंट उन दोनों के बीच में ही रहेगा। और एक क्या पॉइंट है, solute solute solo solute solvent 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 interactions are comparable. ये तीनों भी जो इसकी, अ, इंटरेक्शंस होंगी वो कंपेरेबल रहेगी, ठीक है, उन तीनों में कंपैरिजन किया जाएगा।
अब nonideal Solution क्या होता है? Do not obey Raoult's law, वो Raoult's law ओबे नहीं करेगा। Vapour pressure can be higher और लोअर, vapour pressure उसका बहुत हाई रह सकता है या लो रह सकता है, उसके बीच में ही रहे ऐसी ज़रूरत नहीं है, लाइज बिटवीन इट्स कंपोनेंट ज़रूरत नहीं है। और show deviation from Raoult's law, Raoult's law से वो डेविएशन शो करेगा, एक तो पॉजिटिव या फिर नेगेटिव डेविएशन, ठीक है। अब ideal Solution का प्रॉब्लम ऐसा है कि ideal Solution जनरली मिलता नहीं है, जनरली नहीं मिलता ही नहीं है। जैसे बेंजीन वगैरह वो उसके नियर अबाउट वर्क करते हैं, बट कंप्लीट ideal Solution मिलता नहीं है। तो हम देख लेते हैं अभी Raoult's law जो हमारा है उसका जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है वो कैसे बनता है, ठीक है। तो वो पहले देख लेते हैं हम। मैंने यहाँ पे ग्राफ ड्रॉ किया है, वहाँ पे नीचे मैंने मोल फ्रैक्शन दिया है और यहाँ पे मैंने vapour pressure लिखा है, ठीक है। अब हम देखते हैं ये यही जो equation है, इसी equation के भरोसे हम Raoult's law का ग्राफ पुट करने वाले हैं। तो इसमें अगर मैं कंसिडर करता हूँ P two is equal to X two into P two zero. अब यहाँ पे जो है मेरा, यहाँ पे एक्स वन कितना है ज़ीरो और X one is equal to one, ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए एक्स वन जब ज़ीरो है तब एक्स टू वन रहेगा इधर, यानी इधर से इधर बढ़ते जाएगा या फिर इधर से इधर बढ़ते जाएगा, ठीक है। तो हम दोनों भी पॉसिबिलिटीज़ देख रहे हैं क्योंकि हमको दोनों भी पॉसिबिलिटीज़ देखना है, ये भी देखना है और ये भी देखना है, इसलिए हमने इसको ऐसे पुट किया है, ठीक है। अब मैं क्या देखता हूँ, सबसे पहले हम देखते हैं एक्स टू का, ठीक है। तो अगर मैं बोलता हूँ यहाँ पे एक्स टू की वैल्यू ज़ीरो है, ठीक है, यहाँ पे एक्स टू की वैल्यू ज़ीरो है, तो एक्स वन की वैल्यू कितनी है मेरी, वन है। एक्स वन की वैल्यू वन होने की वजह से एक्स टू की वैल्यू मेरी यहाँ पे कितनी रहेंगी, ज़ीरो रहेंगी। अब एक्स टू की वैल्यू ज़ीरो हो गई मेरी, तो ऑब्वियसली पी टू भी तो ज़ीरो हो जाएगा, बराबर है। एक्स टू ज़ीरो हो गया तो पी टू भी ज़ीरो हो जाएगा। तो मैं एक्स टू की वैल्यू ज़ीरो है तो यहाँ से ग्राफ मेरा शुरू होगा, यहाँ पे ज़ीरो रहता है आपको पता है, तो यहाँ से मेरा ग्राफ शुरू होगा, सीधा जाएगा कहाँ तक, पी टू, क्योंकि ये तो कांस्टेंट है, यहाँ तक जाएगा। सिमिलरली ये वैसा ही हम यहाँ पे करते हैं, जब एक्स वन ज़ीरो होगा, एक्स वन दो पॉसिबिलिटीज़ है, जब एक्स टू वन है तो एक्स वन कितना रहेगा इस जगह पे, एक्स वन ज़ीरो रहेगा। अब यहाँ से अगर ज़ीरो कंसिडर करते हैं तो हमारा ये equation पी वन भी क्या हो जाएगा, ज़ीरो, तो ये भी हमारा ग्राफ यहाँ से शुरू होगा ज़ीरो ज़ीरो से, ठीक है। और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होने की वजह से ये सीधा बढ़ेगा ग्राफ, ठीक है। जितना मोल फ्रैक्शन बढ़ता है उतना ही vapour pressure बढ़ेगा। हमारा equation आपको याद होगा, P is directly proportional to X, जितना ये बढ़ेगा उतना ही ये बढ़ेगा, इसलिए हमारा ग्राफ कैसे आएगा, सीधी स्ट्रेट लाइन में आएगा, ठीक है। ये एक equation पुट हो गया, ये एक equation पुट हो गया। अब उन दोनों के बीच में हमारा कौन सा equation रहेगा, पी टी का Solution का, ठीक है। तो पी टी का equation हमारा क्या आया, P one plus P two, ये हो गया हमारा किसका equation, टोटल Solution, यानी total P one plus P two का equation, और इसी को हम कहते हैं ideal Solution.
ठीक है, यही हो गया हमारा ideal Solution का ग्राफ ऊपर का। अब हमने बोला था यहाँ पे कि डेविएशन शो करता है। अब डेविएशन कौन सा कौन सा, पॉजिटिव और निगेटिव डेविएशन शो करता था। अब पॉजिटिव और निगेटिव डेविएशन मैं यहाँ पे आपको शॉर्ट में बताता हूँ कि जब ये डेविएशन ऐसा शो करेंगे पॉजिटिव, ठीक है, तो ये भी बढ़ जाएगा, ये भी बढ़ जाएगा पॉजिटिव, इससे सब ऊपर जाएंगे। और निगेटिव डेविएशन में इस लाइन से सब नीचे आ जाएंगे, तो ऐसा ऐसा, तो ये हो गया एक पॉजिटिव डेविएशन और एक निगेटिव डेविएशन। एक बार आप देख लेंगे किताब में तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। और एक रिक्वेस्ट है दोस्तों आपको कि अगर आपको ये easily समझ में नहीं आता है या फिर आता भी है तो भी आप इस वीडियो को कम से कम दो बार देखिए, क्योंकि chemistry एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको कंसेप्चुअल पढ़ाई करना ज़रूरी होता है और उसके लिए आपको कंसेप्ट बनाने के लिए इसको दो-दो बार कम से कम देखना पड़ेगा और तब जाके पढ़ने के बाद आपको एग्जैक्टली दिमाग में आपके कंसेप्ट फिट हो जाएंगे। ठीक है, so thanks for watching this video. और आपको पता ही है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि उन लोगों तक ये पहुंच सके जिनको इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है।